मित्रों, खेती ये ऑर्गेनिक फॉर्गेनिक सब छोड़ के सीधा आप डोली भाई की तरह। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से नए ब्लॉग में। तो दोस्तों जैसा कि कल मैंने आपको दिखाया था, मूंगफली मेरी कंप्लीट बो गई थी, लेकिन यार आज सुबह से पानी गिर गया यार। दिखाओ पानी, इधर दिखाओ, देख रहे हैं पानी यार गिर गया है यार, पानी गिर गया। तो मैंने कहा सेल भरा रख रख दें, क्योंकि यार अगर ज़्यादा गिर गया तो यहाँ फिर रखने को रखना नहीं यार मतलब होगा। और यार वैसे भी खेती किसानी में कभी पानी, कभी बूंदा बांदी, कभी ओले, कभी कुछ। अब मैं भी सोच रहा हूँ ना यार कि साले को खेती छोड़ के ना अब चाय बेचेंगे यार। चाय में बड़ी फायदा है यार भाई। बताओ, एक भाई वो चाय बेच रहा था, उसको आके यार बिल गेट्स। यार खेती किसानी में साला कोई पूछ भी नहीं रहा हम लोगों को यार। अब अपन भी ये खेती किसानी छोड़ के चाय ही बेचेगा यार। अब चाय बेचने वालों को देख लो यार कहाँ कहाँ तक पहुँच गए हैं। एक बंदा तो बिल गेट्स तक पहुँच गया यार। बड़ी चाय में फ़ायदा है। अब ये छोड़ छाड़ देंगे यार। मूंगफली, गेहूं बोना, मक्का बोना सब बेकार यार, कोई भी पूछता नहीं ना तो कोई जानता है। मैं क्या तो भाई यार चाय में क्या है, सुबह एक ठेला ले लो यार, एक चाय की पैकेट ले लो, आधा लीटर दूध ले लो, आराम से बेचते रहो यार। खेती में साला चाय के लिए क्या होता है कि तुरंत बेचो तुरंत पैसा आ रहा है यार। किसानी में साला आज बो रहे मूंगफली, तीन महीने बाद पता हो ना हो, कोई गारंटी नहीं है। पता नहीं मोदी जी इसकी गारंटी क्यों नहीं लेते हैं। ला, ला, ला। मित्रों, खेती किसानी छोड़ के अब चाय बेचेंगे, चाय। भाई किसानी का मसला जो है ना, हर किसी के बस की बात नहीं है। जो ये कुछ भक्त है जो ना, कुछ भक्त बस सोशल मीडिया पर ज्ञान देते रहते हैं। खाने के लिए ऑर्गेनिक जाते हो किसान भाइयों, खाने के लिए ऑर्गेनिक। अरे ऑर्गेनिक चाहिए तो उगा लो, खाली बस ऑर्गेनिक चाहिए। पैदावार से इनको कोई, कोई मतलब नहीं कि हमारे लोगों की पैदावार कितनी हो ना हो, कोई मतलब नहीं, ऑर्गेनिक चाहिए। मित्रों टेंशन ना लो, ये ऑर्गेनिक फॉर्गेनिक सब छोड़ के सीधा आप डोली भाई की तरह चाय बेचेंगे। बस मस्त से बिल गेट्स चाचा आएंगे, आराम से पियेंगे। इतने बड़े इंसान, अपना भी नाम होगा कि भाई मस्त चाय बना रहा है Rohit gaonwala, तो भाई चाय बेचेंगे।
रुको जरा, सबर करो।
भाई लोगों सारी सेलें रख दी हैं, आपको दिखाई पड़ रहा होगा यहाँ से पीछे तक, लेकिन सेलें तो रख दी हैं। ऊपर दिखाओ थोड़ा, बादल दिखाओ, दर्शन कराओ भाई मित्रों को।
भाई ऊपर से बादल आ रहे हैं, कल ही मूंगफली बोई है और अगर आज बारिश हो गई, ज़्यादा हो गई तो मुझे लगता है मूंगफली ज़मीन के ज़मीन में ही रहेंगी, बाहर तो निकलेंगी नहीं। तो यही है यार मसला किसानी का, जो करता है उसको समझ में आता है बात, बाकी ज्ञान पेलने वाले तो बहुत हैं। हमें पता है कि छोटे किसानों को कितना बचता है भाई, बस साल चार महीने या छः महीने बाद उनको बस उतना ही मिलता है कि बेचारे थोड़ा बहुत खा जो लेते हैं पेट में, और बस एक आध जोड़ी अपने बच्चों के लिए कपड़े वपड़े ले लेते हैं बस। फिर घुमा फिरा के वही चक्कर में फिर अगली फ़सल के लिए तैयारी करो, अगली बोने के लिए, उसके बीज के लिए, सब कुछ वही है यार। अब मैं तुमको हकीकत बता रहा हूँ, जो ज्ञान पेलते हैं ना भक्त, अंधभक्त, हम लोगों ने मक्का बीस रुपए में बेची थी, मतलब जो पैदा की थी, और अभी हम लोग बीज ले रहे हैं ना, पाँच सौ रुपये किलो मिल रही है। तो आप समझ लो कितने गुना हो गई। आ, रहे हैं वो फिर मिल के पाँच सौ रुपये किलो। तो किसानी का मसला यही है, सबके नहीं समझ में आएँगे, मुझे पता है। बहुत लोगों को तो मिर्ची लगती है, जैसे मिर्ची वैसे लगती है मेरी बात, लेकिन लगने दो यार, कोई दिक्कत नहीं है। तो ठीक है भाई, अपनी हो गई, अब बस चलते हैं। अब बादल तो है ही, थोड़ा नहाएंगे तो नहाएंगे, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है यार, कल नहाए था।